अलविदा इंटरनेट एक्स्प्लोरर 22 साल तक साथ देने के लिए शुक्रिया आपकी विरासत को याद किया जाएगा जब भी इंटरनेट की बात की जाएगी तब इंटरनेट एक्स्प्लोरर को याद किया जाएगा वेब सर्चिंग के लिए इंटरनेट एक्स्प्लोरर का होना बेहत जरूरी था देश भर के सभी साइबर कैफे में हम सब लोग इसी ब्राउजर के जरिये अपनी समस्याओं को दूर किया करते थे मगर 27 साल बाद माइक्रोसोफ्ट ने आखिरकार वेब ब्राउजर इंटरनेट एक्स्प्लोरर को विदाई दे दी है और एक्स्प्लोरर उप्योग करताओं को अपने एज ब्राउजर के नवीनतम संस्क्रन से पुनर निदिर्शित करेगा 15 जून तक माइक्रोसोफ्ट ने विन्डोस 10 के कई संस्करनों पर एक्स्प्लोरर के लिए समर्थन समाप्त कर दिया है एक्स्प्लोरर एक काम करने वाला ब्राउजर बना रहेगा लेकिन नए खत्रों के आने पर इसे उनसे सुरक्षित नहीं किया जाएगा एक्स्प्लोरर को पहली बार 1995 में माइक्रोसोफ्ट कॉर्परेशन द्वारा पेश किया गया था और विन्डोस ओपरेटिंग सिस्टम के साथ जोडा गया था एक्स्प्लोरर ने पहली बार कई विन्डोस उप्योग करता हो को इंटरनेट के खुशियों से परिचित कराया था 2002 के आसपास तक Firefox लॉंच होने तक एक्स्प्लोरर लाखो लोगों के लिए डिफॉल्ट विकल्प बना रहा गाइस क्या आपने भी इंटरनेट एक्स्प्लोरर का यूज किया है और आपका एक्स्पिरियंस कैसा रहा कॉमेंट जरूर कीजेगा और ऐसे अमेजिंग वीडियो के लिए शेर सब्सक्राइब और लाइक मिलते हैं अगले वीडियो में जैहिन